शादी के बाद पहला करवाचौथ और पहली प्रेगनेंसी साथ में पड़ जाती है, तो ऐसे में महिला को अपना और अपने बच्चे का ध्यान कैसे रखना है, व्रत कैसे रखना है और किन बातों पर ध्यान देना है। सबसे ज़रूरी चीज़ है ये जानना कि इस समय आपकी प्रेगनेंसी का कौन सा ट्राइमेस्टर चल रहा है, यानी कि कौन सी तिमाही चल रही है। अगर ये सेकंड तिमाही है तो इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। पहली तिमाही में और तीसरी तिमाही में बच्चे का विकास उतनी तेज़ी से नहीं होता जितनी तेज़ी से बच्चे का विकास दूसरी तिमाही में होता है। तो दूसरी तिमाही में बच्चे को ज़्यादा न्यूट्रिशंस की ज़रूरत होती है, आपके शरीर को ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत होती है। तो जानते हैं अगर आप व्रत और उपवास कर रहे हैं तो आपको किन बातों पर ध्यान देना चाहिए। नंबर 1, पहला व्रत है तो निर्जला उपवास आपको नहीं रखना, खास तौर पर प्रेगनेंसी में। और अगर पहली प्रेगनेंसी है तो बिल्कुल भी इस चीज़ की गलती ना करें कि आप निर्जला उपवास रख रहे हैं। क्या आप जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में पानी की कमी होना शिशु के लिए कितना खतरनाक हो सकता है? अगर महिला के शरीर में पानी की कमी होती है तो उससे बच्चे के चारों ओर जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसमें भी कमी आ जाती है, और बच्चे के चारों ओर जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है उसमें अगर कमी आ जाती है तो बच्चे की जान को खतरा होता है। इसीलिए गर्भावस्था के दौरान अगर आप करवाचौथ का व्रत रखते हैं या कोई भी व्रत उपवास रखते हैं तो उसको आपको निर्जला नहीं रखना है। आपको ऐसा व्रत रखना है जिसमें आप कुछ ना कुछ लिक्विड डाइट ज़रूर शामिल करें और अपने शरीर को हाइड्रेट रखें। नंबर 2, व्रत करने से पहले डॉक्टर की सलाह और राय ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आप डॉक्टर के पास जाके उनकी सलाह और राय लेंगे तो वो आपकी जांच करेंगे, आपके बच्चे की जांच करेंगे और उसके बाद ही आपको सही सलाह देंगे कि आपको व्रत और उपवास करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपको डॉक्टर कहते हैं कि आपको व्रत और उपवास नहीं करना और आपका मन नहीं मान रहा है, आप फिर भी व्रत और उपवास कर रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रखें कि आप दिन भर कुछ ना कुछ ज़रूर खाएं, क्योंकि आपके शरीर को, आपके बच्चे को पोषक तत्व की ज़रूरत है। गर्भावस्था के दौरान महिला का पूरा शरीर बच्चे के विकास पर काम करता है। महिला से ही बच्चे को ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं और बच्चे का शारीरिक और मानसिक विकास होता है। तो अगर व्रत उपवास आपको रखना है तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको दिन भर कुछ हेल्दी चीज़ें लेनी है, ऐसी चीज़ें जिससे बच्चे को नुकसान ना हो और आपकी आस्था और भक्ति को भी इससे ठेस ना पहुंचे। आप कोशिश करें कि डॉक्टर के मना करने पर भी अगर आप व्रत करना चाहते हैं तो आप दिन में दूध लें, आप ड्राई फ्रूट्स लें, आप ऐसी चीज़ें खाएं जो व्रत और उपवास में खाई जाती हैं।
नंबर 3, रिलैक्सेशन करना यानी कि आराम करना। अगर आप गर्भावस्था के दौरान करवाचौथ का व्रत करते हैं या कोई भी व्रत और उपवास करते हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि दिन भर आपको ऐसी एक्टिविटी नहीं करनी है जिससे आपका शरीर ज़्यादा थके। जब आपका शरीर ज़्यादा थकेगा तो आपको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होगी, आपको पानी की ज़रूरत होगी। तो कोशिश करें, अगर आपने व्रत और उपवास रखा है तो आप ऐसे काम ना करें, घर के कुछ कामों को कम करें, अवॉइड कर दें। खास तौर पे आपको ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए, जितना ज़्यादा आप बोलेंगे उतना ही आपकी एनर्जी लॉस होगी, आपका गला सूखेगा और बॉडी में डिहाइड्रेशन होगी। तो कोशिश करें कि ज़्यादा काम ना करें, घर के छोटे मोटे काम करें और हो सके तो थोड़ा रेस्ट ज़रूर करें उस दिन जिस दिन आप करवाचौथ का व्रत और उपवास कर रहे हैं। साथ ही आपको स्ट्रेस ना हो, तनाव ना हो, इसका भी आपको विशेष ध्यान रखना है। इसके लिए आपको आराम करने के साथ साथ बुक्स पढ़नी है। आप चाहें तो करवाचौथ की कथाएं पढ़ सकते हैं। कोशिश करें कि चीज़ें पढ़ें, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों से दूर रहें, फ़ोन, टीवी, लैपटॉप, कंप्यूटर, इन सारी चीज़ों से आपको दूर रहना है क्योंकि इनसे निकलने वाली रेडिएशन वेव आपके ब्रेन पर इफेक्ट डालती हैं, जिससे आपको चिड़चिड़ापन होता है। नंबर 4, सरगी। करवाचौथ के व्रत से पहले सरगी खाने का महत्व बहुत बड़ा है। सुबह उठकर जब आप सरगी खाएं, सबसे पहली चीज़ तो आपको उठकर सरगी ज़रूर खानी है। तो जब आप सरगी खाते हैं तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें शामिल करनी है। आपको बहुत ऑयली चीज़ें अपनी सरगी में शामिल नहीं करनी। आप सरगी में क्या-क्या चीज़ें शामिल करें? दूध। आप सरगी में नारियल पानी को ज़रूर शामिल करें क्योंकि नारियल पानी से आपको पूरे दिन भर डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम नहीं रहेगी, तो नारियल पानी ज़रूर शामिल करें। दूध, दूध से बनी हुई चीज़ें लें। आप पोहा और दही खा सकते हैं क्योंकि पोहा और जो दही का कॉम्बिनेशन है ये पूरे दिन भर अच्छी एनर्जी देता है। आप चाहें तो राइस और दही का कॉम्बिनेशन रख सकते हैं। इसी के साथ आप साबूदाना ले सकते हैं, आप दलिया ले सकते हैं, आप दाल और चावल ले सकते हैं, आप रोटी और सब्जी ले सकते हैं। अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट ज़रूर शामिल करें क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से आपको पूरे दिन भर एनर्जी मिलती है। इसी के साथ रात को सोने से पहले आपको ड्राई फ्रूट्स भिगाने चाहिए जिनका सेवन आप सुबह उठकर सरगी में ज़रूर करें। इसी के साथ आप सरगी में स्प्राउट्स ले सकते हैं, आप भीगे हुए चने, मूंग की दाल और मूंगफली का सेवन भी कर सकते हैं। इसी के साथ भीगी हुई किशमिश आप खा सकते हैं। जिन चीज़ों से प्रोटीन मिलता है उन चीज़ों को भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। इसी के साथ आप फ्रूट सैलेड अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, फ्रूट्स शामिल कर सकते हैं। नंबर 5, दिन में आपको कुछ ना कुछ हल्का फुल्का ज़रूर खाना है जब आप करवाचौथ का व्रत रखते हैं, क्योंकि जब करवाचौथ का व्रत रखा जाता है और अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेग्नेंट महिला को शाम होने होने तक चक्कर आने लगते हैं, उनकी तबीयत खराब होने लगती है। तो ऐसे में करवाचौथ का व्रत और प्रेगनेंसी अगर साथ में पड़ रही है तो महिला को दिन में कुछ ना कुछ ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें बच्चे के लिए बेहद ज़रूरी हैं। इसी के साथ चाय कॉफ़ी को आपको अवॉइड करना है, इसकी जगह पे आप ग्रीन टी ले सकते हैं, आप हर्बल टी ले सकते हैं। नंबर 6, करवाचौथ के व्रत के दौरान आपको बहुत भारी कपड़े या बहुत भारी गहने, जेवर आदि नहीं पहनने। अगर आप भारी कपड़े पहनेंगे, भारी जेवर पहनेंगे प्रेगनेंसी के दौरान, वैसे भी अगर आप कुछ आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आपको घबराहट महसूस हो सकती है, आपको बेचैनी हो सकती है। नंबर 7, रात को जब आप व्रत या उपवास खोलें तो उसमें भी एकदम बहुत भारी चीज़ें ना खाएं। सबसे पहले शुरुआत फ्रूट से करें या सैलेड से करें, किसी हल्की चीज़ से करें, उसके बाद ही कुछ हैवी खाएं। इसी के साथ करवाचौथ की जो पूजा होती है उसमें या जो कथा होती है उसमें आपको किसी ना किसी की हेल्प ज़रूर लेनी चाहिए। आपकी प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है और कहाँ से आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये आपके करवाचौथ का कौन सा व्रत है इसे भी ज़रूर लिखिएगा। इससे जुड़े कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर लिखिएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। Baby Care Family पर अगर आप पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।